नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Govt Helpline यूट्यूब चैनल पर। जो लोग आठवीं पास है, दसवीं पास है या फिर बारहवीं पास है और उनका सपना एक सरकारी नौकरी लेने का है और वो एक ऐसे लंबे समय से वेट कर रहे हैं सरकारी नौकरी का, लेकिन फिर भी नौकरी है जो नहीं मिल पा रही है, तो मैं आपको उन लोगों को बता दूँ, आपको बता दूँ कि यहाँ पर आप सभी लोगों के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है जो आ चुकी है। मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर एयरपोर्ट की एक नई वैकेंसी आ चुकी है, जिसके माध्यम से आप केवल अपना फॉर्म भर के एक सरकारी नौकरी है जो ले सकते हैं। उसमें यहाँ पर आपको ज़्यादा कुछ भी करने की भी ज़रूरत नहीं होगी, आपका कोई भी एग्ज़ाम, कोई भी इंटरव्यू नहीं होगा और ये भर्ती है जो बिल्कुल सीधी रहने वाली है, यानी कि आपका बिना कोई एग्ज़ाम के ये भर्ती रहेगी, जिसमें आप अपना फॉर्म भरना होगा, जिसमें आपको नॉर्मली इन्फॉर्मेशन डालनी है और आपका फॉर्म है जो सबमिट कर देना होगा। अब दोस्तों इसमें जो सबमिट करने की जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको किस तरीके से डालनी है, क्योंकि इसमें जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो आपके लिए क्या-क्या रखी गई है, साथ ही में आपका एज क्राइटेरिया क्या-क्या रखा गया है और कौन से पद के लिए कौन सी एज क्राइटेरिया और साथ ही में यहाँ पर आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या रखी गई है वो आपको जानना जरूरी है। क्योंकि कुछ मेरे प्यारे भाई और बहन हैं जो यहाँ पर, अ, जो आवेदन करते समय जो पद का ध्यान नहीं रखते हैं या फिर गलती कर बैठते हैं, उनके जो एज क्राइटेरिया है प्लस जो पद होते हैं, पद के यहाँ पर कौन से पद के लिए कितनी योग्यता होनी चाहिए वो ध्यान नहीं रखते हैं और सभी पदों के लिए आवेदन करते हैं या फिर कहीं ना कहीं छोटी-छोटी गलतियों के कारण भी उनका फॉर्म है वो सीधा रिजेक्ट हो जाता है। तो ऐसे में आपको किन-किन बातों का ध्यान रखना है फॉर्म भरते वक्त, और साथ ही में दोस्तों आपको मैं पूरी जानकारी है जो आवेदन करने की वो भी मैं आपको समझाऊंगा। अब सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, महिला और पुरुष दोनों के लिए आवेदन कर सकते हैं। और यहाँ पर अगर आप चाहे भारत के किसी भी राज्य में रहते हैं, चाहे आप हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, गुजरात, यूपी, बिहार, कर्नाटक, हिमाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, किसी भी राज्य में रहते हैं तो अपना फॉर्म है वो आसानी से भर सकते हैं। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं, यहाँ पर जैसे ही दोस्तों आपका सिलेक्शन किया जाएगा तो आपकी सैलरी है वो अड़सठ हज़ार रुपये रहेगी और जैसे जैसे आपका पद का प्रमोशन होगा या फिर आपकी जो ट्रांसफ़र होगी उसके अनुसार आपका है जो यहाँ पर सैलरी पैकेज रहने वाला है। अब यहाँ पर मैं आपको बता दूं, जो एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया की जो साइट है उसका जो नोटिफिकेशन जारी हुआ है उसमें क्लियरली बताया गया है कि यहाँ पर आप जो अनपढ़ है तो यहाँ पर आपको कोई भी यहाँ पर नौकरी है जो नहीं मिलेगी। यहाँ पर आप आठवीं पास, दसवीं पास, बारहवीं पास होने ही चाहिए। अगर आप भी आठवीं पास, दसवीं पास, बारहवीं पास है तो आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, क्योंकि मैं आज की इस वीडियो में पूरी इन्फॉर्मेशन बताऊंगा और आप छोटी-छोटी जानकारी है जो आपको मैं बताता रहूंगा। अब दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। साथ ही में दोस्तों हमारा टेलीग्राम चैनल का लिंक है जो मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, वहाँ से हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन है जो जरूर कर देना। उससे फ़ायदा ये होगा कि कोई भी इन्फॉर्मेशन है वो आपसे मिस नहीं होगी। और जो आपका आवेदन प्रक्रिया है कब से शुरू होगी, कब तक अंतिम तिथि है, क्या कुछ जानकारी है, वो भी हम टेलीग्राम पर छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन है जो बताते रहते हैं, तो वहाँ पर भी आप जान सकते हैं। तो ऐसे में मैं आपको वहीं पर भी जानकारी दूंगा, लेकिन मैं आपको बता दूं इस वीडियो को शुरू से लगाकर अंत तक जरूर देख लेना है। तो चलिए इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर चलते हैं।
दोस्तों आप लोग देख सकते हैं हम लोग आ चुके हैं एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के यहाँ पर ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर। यहाँ पर मैं आपको पूरी जानकारी है जो स्टेप बाय स्टेप करके बताऊंगा। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं airport recruitment 2024 के लिए जो ऑनलाइन अप्लाई वो शुरू होने वाला है, उसके लिए यहाँ पर जो नोटिफिकेशन है वो जारी हो चुका है। अब सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं यहाँ पर कौन कौन से पदों के लिए यहाँ पर जो भर्ती निकाली गई है, इसमें कितने पद है और कौन कौन से राज्य के लोग हैं जो इसमें आवेदन कर पाएंगे, उसकी भी बारे बारे में पूरी जानकारी है जो स्टेप बाय स्टेप करके बताऊंगा। अब दोस्तों मैं आपको सबसे पहले तो ये बता दूं कि अगर आप पहाड़ी क्षेत्र से हैं, यानी कि दोस्तों अरुणाचल प्रदेश, उत्तर उत्तराखंड से, यहाँ पर उस पहाड़ी क्षेत्र से आए तो यहाँ पर आपको विशेष प्रकार की छूट का प्रावधान भी मिलेगा। जैसे कि दोस्तों एस टी एस सी या फिर एस सी फीमेल वर्ग को मिलता है, उसी तरीके से पहाड़ी क्षेत्र में रहने वाले सभी महिला पुरुषों को भी यहाँ पर एक अलग प्रकार से यहाँ पर आपको विशेष प्रकार की छूट का प्रावधान भी मिलेगा। अब सबसे पहले तो यह बता दूं कि एयरपोर्ट यहाँ पर जो जॉब है 2024 के लिए, उसमें यहाँ पर जो नोटिफिकेशन जारी हुआ है, इन्फॉर्मेशन है उसके बारे में वो मैं आपको बता देता हूँ। airport bharti 2024 का जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो रोजगार समाचार पत्रों में ही हो, हो चुकी है। आवेदन है जो, जो आवेदन करने से पहले कृपया एयरपोर्ट विभाग की पूरी जानकारी जान ले, उसके बाद में यहाँ पर इसमें अविवाहित पुरुष ही आवेदन कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर इसमें एक और बड़ी बात यह है कि इसमें यहाँ पर महिला है चाहे पुरुष है वो अविवाहित होना चाहिए। अगर विवाहित है तो यहाँ पर आवेदन है जो नहीं कर पाएंगे। अविवाहित महिला और पुरुष दोनों इसमें जो अपना फॉर्म है जो भर पाएंगे। ये सबसे बड़ी बात है जो आपको देखने को मिल रही है। ऐसी भर्ती जिसमें दोस्तों एक पहली बार ये है आपको देखने को मिल रहा है। वैसे दोस्तों देखा जाए तो यहाँ पर कई ऐसी भर्तियाँ हैं जिसमें महिला और पुरुष विवाहित हो अविवाहित हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो एयरपोर्ट की भर्ती है उसमें यहाँ पर अविवाहित ही पुरुष ही आवेदन कर सकते हैं। महिला विवाहित होती है तो चलता है, लेकिन पुरुष केवल अविवाहित होना चाहिए, वो यहाँ पर आपको देखने को भी मिलेगा। अब दोस्तों airport recruitment 2024 के लिए डिटेल फुल इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी, जिसमें यहाँ पर पोस्ट का नाम है, लोकेशन है, वो क्या है वो भी मैं आपको बताऊँगा। अब दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पर दसवीं पास, बारहवीं पास ऑल इंडिया में कहीं से भी रहते हैं, चाहे आप हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, दिल्ली, गुजरात, यूपी, बिहार, कर्नाटक आ, किसी भी राज्य से रहते हैं, उत्तराखंड या फिर अरुणाचल प्रदेश, किसी भी राज्य से रहते हैं, तो यहाँ पर आप है जो अपना फॉर्म है जो आसानी से भर पाएंगे। अब दोस्तों फॉर्म भी कैसे भरना है उसके बारे में भी आपको आगे बताएंगे, लेकिन अब मैं आपको बता दूं यहाँ पर जॉब जो डिटेल्स है उसमें यहाँ पर कैटेगरी क्या रहने वाली है। तो government job यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। जो प्राइवेट जॉब है, जो अलग अलग प्राइवेट एजेंसियों के जरिए यह जो जॉब करवाई जा रही है, उसमें भी यहाँ पर आपको काफ़ी सारे यहाँ पर बेनिफिट भी मिलने वाले हैं। Name of honour of India है जिसमें यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। अप्लाई मोड की बात करें तो अप्लाई मोड में भी आपको कई सारे ध्यान में रखने होंगे, जिसमें यहाँ पर आपको किस तरीके से अप्लाई करना होगा।
ऑनलाइन मोड है अप्लाई है जो जॉब है जो सौ परसेंट फीस फ्री रहने वाली है, निःशुल्क आवेदन किया जाएगा, जिसमें जनरल ओबीसी एसटी या फिर एस सी फीमेल वर्ग से यहाँ पर पहाड़ी क्षेत्र से हैं, तो यहाँ पर आपको बिल्कुल फ्री में आपको फॉर्म भरना जो भरा जाएगा, आपका एक भी रुपया नहीं लगेगा। अब दोस्तों वही सैलरी की बात करें तो सैलरी यहाँ पर आपको अठारह जो यहाँ पर आपको अड़तालीस हज़ार पर मंथ सैलरी मिलेगी। धीरे धीरे आपकी सैलरी है वो बढ़ती रहेगी। ऐसा नहीं है दोस्तों यहाँ पर शुरुआती मंथली सैलरी है जो अठारह जो यहाँ पर अड़तालीस हज़ार रुपये से शुरू होगी और धीरे धीरे आपकी सैलरी है जो बढ़ती रहेगी। अब दोस्तों how can apply की मैं बात करूँ तो how can apply में यहाँ पर all India candidate male and female दोनों यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। और यहाँ पर आप विशेष प्रकार की एक बात को ध्यान रखना है कि सभी महिला पुरुष है जो आवेदन कर सकते हैं, चाहे किसी भी राज्य से रहते हो। अब दोस्तों इंग्लिश ऑफ जो यहाँ पर airport vacancy है, इसमें एलिजिबिलिटी यानी कि दोस्तों आपकी योग्यता है जो यहाँ पर आपको क्या देखने को मिलेगी उसके बारे में भी आपको बता देते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूँ शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो टेन प्लस टू यानी कि आपको टेन प्लस टू यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, जिसमें यहाँ पर दसवीं पास बारहवीं पास है सभी आवेदन कर पाएंगे। जो आठवीं पास है पाँचवीं पास है या फिर आप अनपढ़ है तो यहाँ पर इसमें आपके लिए कोई भी यहाँ पर जानकारी नहीं है, जो आवेदन पत्र है जो आप नहीं भर पाएंगे, ये आपके लिए थोड़ी सी यहाँ पर दिक्कत का सामना भी आपको करना पड़ सकता है। क्योंकि कई बार ऐसी भी भर्ती निकलती है जिसमें यहाँ पर जो पद होते हैं अलग अलग पदों के अनुसार यहाँ पर आपकी सिलेक्शन प्रक्रिया होती है, तो इसमें यहाँ पर आपके लिए कोई भी पद नहीं खाली है, तो यहाँ पर आपको जो टेन प्लस टू का यहाँ पर आपको एक बार फिर से देखने को मिल रहा है। अब दोस्तों डॉक्यूमेंट की बात करें तो डॉक्यूमेंट में सबसे पहले तो आपको एक पता ही होना चाहिए कि मेन तो आधार कार्ड है ही, आधार कार्ड है, पैन पात्र जो पैन कार्ड है, मूल निवास जाति प्रमाण पत्र जो जो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, यानी कि जो आपकी मार्कशीट है जो यहाँ पर मार्कशीट आपको देखने को मिलेगी वो भी आपके पास में होनी चाहिए, और दो पासपोर्ट साइज फ़ोटो और इसके साथ में आपका हस्ताक्षर भी आपके लिए अनिवार्य रहने वाला है। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं एज लिमिट, एज लिमिट दोस्तों क्या रहने वाली है तो मैक्सिमम है जो यहाँ पर अठारह वर्ष, जो मिनिमम है जो अठारह वर्ष है और मैक्सिमम है जो यहाँ पर आपको चालीस वर्ष तक देखने को मिलेगी, जो छूट को मिलाकर यहाँ पर आपको चालीस वर्ष तक आपकी आयु सीमा जो देखने को मिलेगी, चाहे वो ओबीसी है एसटी से, यहाँ पर सभी प्रकार की छूट को मिलाकर जो चालीस वर्ष तक एज होनी चाहिए, उससे ज़्यादा है तो आप जो फॉर्म है जो नहीं भर पाएंगे। अब दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि फ़ीस आपकी फ्री रहने वाली, बिल्कुल फ्री, नो एप्लीकेशन फ़ीस, यानी कि आपकी एप्लीकेशन फ़ीस है जो कोई भी नहीं लगने वाली है। सिलेक्शन और प्रोसेस, यानी कि आपका सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहने वाला है। अब दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि आपका सिलेक्शन प्रोसेस में यहाँ पर काफ़ी सारी दिक्कत का सामना कर, करना पड़ता है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर कुछ मेरे प्यारे भाई और बहन हैं जिनका एग्जाम नहीं होता है तो इंटरव्यू होता है, तो इंटरव्यू में आपके इंटरव्यू के आधार पर आपका सिलेक्शन प्रोसेस रहने वाला है, जिसमें दोस्तों यहाँ पर आपको इंटरव्यू देना होगा। अब दोस्तों अप्लाई की बात करूँ तो अप्लाई मोड है जो इसकी official website पर जाकर आप जो आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की प्रक्रिया भी आपके लिए आसान रहने वाली है। अब सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूँ कि जो लोग यहाँ पर आठवीं पास है, दसवीं पास है, सॉरी दोस्तों यहाँ पर बारहवीं पास है, दसवीं पास है, तो उनके लिए यहाँ ये मौका है जो बहुत ही अच्छा मौका है। चाहे आप किसी भी राज्य में रहते हैं, किसी भी शहर में रहते हैं, तो आपके पास में ये मौका अच्छा है, क्योंकि जो केवल और केवल इंटरव्यू के आधार पर होगा। कई बार ऐसी भी भर्ती आती है जिसमें आपको एग्ज़ाम और इंटरव्यू दोनों देने होते हैं, तो इसमें तो क्या है केवल इंटरव्यू रहेगा, जो इंटरव्यू आप है जो आसानी से पार कर सकते हैं, आपका आसानी से इंटरव्यू भी क्लियर हो सकता है। तो आपको क्या करना है, अपना फॉर्म जल्दी से जल्दी भर लेना है। कुछ मेरे प्यारे भाई और बहनें जो इस भरोसे बैठ जाते हैं कि हाँ भाई मैं आगे जो आवेदन कर लूँगा, जैसे कि दोस्तों यहाँ पर आप बाद में आवेदन कर लूँगा, उस तरीके से आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। तो आपको जैसे ही आवेदन शुरू होते हैं तो सबसे पहले आपका आवेदन पत्र है जो भर लेना है। अब आवेदन पत्र कैसे भरना है, तो आवेदन पत्र कब से शुरू होंगे, तो उसके लिए आपको क्या करना है, हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन जरूर कर लेना है, जिसका लिंक है जो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन कर लेना है, जिससे कि आपको पूरी प्रक्रिया जो समझ में आती रहेगी और छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन के भी बारे में आपको पता चलता रहेगा, जिससे कि आप है जो फॉर्म कब से भर पाएंगे, क्या का जो फॉर्म कब से स्टार्ट होंगे, तो आपको वंचित भी रहने से आप फॉर्म भी भर पाएंगे और आप एक सरकारी नौकरी है जो आसानी से ले पाएंगे। तो दोस्तों आप हमें कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा कि आपका राज्य कौन सा है, आपका ज़िला कौन सा है। साथ ही में दोस्तों आप यहाँ पर आपकी जो टेंथ पास है या फिर ट्वेल्थ पास है उसकी भी यहाँ पर आप डिटेल है जो थोड़ी सी कमेंट बॉक्स में दे दीजिएगा, तो ये भी आपको बताना है। साथ ही में दोस्तों मैं आपको एक और इन्फॉर्मेशन बता देता हूँ कि जो आज के इस वीडियो में जो मैंने आपको पूरी प्रक्रिया बताई है, अगर आपको छोटी सी भी डाउट लगता है, छोटी सी भी कोई इन्फॉर्मेशन आपको समझ में नहीं आती है, तो एक बार वीडियो दोबारा देख सकते हैं, फिर भी समझ में नहीं आते तो हमें कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा, मैं आपको पूरी प्रक्रिया जो बता दूँगा और समझा भी दूँगा। तो चलिए दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।